नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो इस्टडी नियूज जोग्रफी विद मैपिंग में आज हम लोग भारत के प्रमुक पहाडों के बारे में जानकारी लेंगे तो बात करते हैं अरावली के बारे में इस मैप में आप दिहान से देख सकते हैं यहाँ पर यह है अरावली यह विश्व की सबसे प्राचिंतम परवत स्रेडी है जिसका विस्तार गुजरात से लेकर दिल्ली तक है जिसकी लंबाई लगभग 800 किलोमीटर है अब यह अपरदन के कारण आवसिष्ट रूप में दिखाई देती है इसका अधिकांश भाग राजस्थान में है इसकी सबसे उची चोटी गुरू सिकर इसके दक्षडी भाग में इस्थित है यही पर राजस्थान का हिल स्टेशन माउंट आबू विसु प्रसिद दिलवाड़ा जैन मंदिर और नक्की जील इस्थित है यह स्रेडी धात्विक खनीजो के भंडार के लिए प्रसिद है इस स्रेडी में यूरेनियम, तामबा, जस्ता, सीसा और कई प्रकार के धात्विक खनीजो का भंडार पाय जाता है इस स्रेडी के पूर्वी भाग को मेवाड प्रदेश और पश्चमी भाग को मारवाड प्रदेश कहा जाता है मेवाड प्रदेश में राजस्थान की सरवादिक जनसंख्या निवास करती है जबकि मारवाड प्रदेश में मरुस्थलों का विस्तार पाय जाता है और इन छेत्रों में खनीजों का भंडार भी पर्याप्त मात्रा में पाय जाता है अब बात करते हैं विंद्याचल स्रेणी के बारे में यह राजस्तान में चितोड गड से लेकर बिहार में सासाराम या सोन नदी तक फैली हुई स्रेणी है जिसका विस्तार राजस्तान, मद्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जारखंड और बिहार में है यह चूना पत्थर और बलुआ पत्थर से निर्मिस स्रेडी है जिसमें जिपसन के भंडार पाय जाते हैं यह स्रेडी उत्तर भारत को दक्षिड भारत से अलग करने के साथ साथ जल विभाजक का भी कारे करती है इस स्रेडी में कई पठार भी हैं जैसे भांडेर का पठार, मिर्जापूर का पठार, कैमूर का पठार, रोहतास का पठार इस्थित है जिस कारण इसमें कोई भी उची चोटिया नहीं दिखाई देती अगला है सत्पूडा परवत स्रेडी इसका विस्तार गुजरात महाराश्ट्र, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की सीमा पर है ये प्राचीन परवत स्रेडी है जो अवसिष्ट रूप में दिखाई देती है इसके दोनों और भ्रंस घाटियों का विस्तार है ये ब्लॉक परवत का एक अच्छा उधारण है इसकी सबसे उची चोटी धूपगड महादेव स्रेडी पर इस्थित है यहीं पर मध्य प्रदेश की हिली स्टेशन मंच मडी भी स्थित है जो जैव मंडल आरेक्षित छेतर है सत्पूडा की दूसरी महतपुण चोटी अमर कंटक मैकाले स्रेडी पर मध्य प्रदेश और 36 गड़ की सीमा पर स्थित है अब हम लोग बात करते हैं पश्चमी घाट के बारे में प्राइदीपिय भारत के पश्चमी भाग में फैली हुई स्रेडियों को पश्चमी घाट या सहे आद्री स्रेडी कहा जाता है इसका विस्तार गुजरात में तापती नदी से लेकर दक्षिड में कन्या कुमारी तक गुजरात, महराष्ट, गोवा, करनाटक, केरल, तमिलनाडु राज्यों में 1600 किलोमीटर लगभग की लंबाई में फैला हुआ है जो वास्तों में पर्वत नहीं बलकि भ्रंस कगार या पठारों का कगार कह सकते हैं जो सदाहरित वनों से ढका हुआ है इसकी सबसे उची चोटी, अन्ना मुडी, अन्ना मलाईस रेडी पर केरल राज्य में इस्थित है ये प्राइदीपिय भारत या दक्षिड भारत की सबसे उची चोटी है पश्मी घाट को तीन भागों में बाटा गया है पहला है उपरी या उत्तरी सह्यादरी यह गुजरात में तापती नदी से लेकर गोवा में मांडवी नदी तक फैली हुई स्रेडी है इसकी सबसे उची चोटी कलसुबाई है जो माहराष्ट में हरिष्चन स्रेडी पर इस्थित है इसी सह्यादरी में माहराष्ट का हिल इस्टेशन महा बलेश्वर इस्थित है दूसरा है मध्य सह्यादरी ये मांडवी नदी जो गोवा में है मांडवी नदी से लेकर करनाटक में नीलगीरी स्रेडी तक फैला हुआ है इसी सहयादरी में इस्थित बाबा बूदन की पहाडी और कुद्रे मुख लो अयस्क भंडार के लिए प्रसिद है इसी सहयादरी की सबसे उची चोटी कुद्रे मुख करनाटक की सबसे उची चोटी है पश्चमी घाट का तीसरा भाग है निचली या दक्षडी सहयादरी ये करनाटक में नीलगीरी स्रेडी से लेकर दक्षड में कन्या कुमारी तक फैली हुई है यह सहयाद्री कई छोटी छोटी पहाड़ियों से बटी हुई है इसकी सबसे उची चोटी अना मुड़ी केरल राज्य में इस्थित है इस सहयाद्री में कोड़ई कोनाल उदक मंडलम जिसे उटी भी कहते हैं हिल इस्टेशन इस्थित है अब बात करते हैं पूर्वी घाट के बारे में प्राइदीपी भारत के पूर्वी भाग में फैली हुई स्रेडियों को पूर्वी घाट कहा जाता है जिसका विस्तार उडीसा में महनадी से लेकर करनाटक में नीलगिरी स्रेडि तक है यह पश्चमी घाट के अपेक्छा अधिक कटी-फटी और चोड़ी स्रेडी है क्योंकि पश्चमी घाट से निकलने वाली नदियां इसे अपरदित कर देती है और इसके उजाई को कम कर देती है इसकी सबसे उची चोटी अर्वा कोंडा या विसाका पत्नम की चोटी जिसकी लंबाई लगभक 1680 मीटर है आंधर प्रदेश में इस्थित है यह जबकि इसकी दूसरी सबसे उची चोटी महंदर गिरी उडीसा में इस्थित है अब बात करते हैं नीलगीरी स्रेडी के बारे में ये केरल करनाटक और तमिलनाडू राज्य में फैली हुई स्रेडी है इसका सरवाधिक विस्तार केरल राज्य में है इसी स्रेडी पर पूर्वी और पश्मी घाट का मिलन बिंदू करनाटक राज्य में है इसकी सबसे उची चोटी दोदा बेटा तमिल नाडू राजे में स्थित है यह प्राइदीपिय भारत या दक्षडी भारत की दूसरी सबसे उची चोटी है इसी स्रेडी में तमिल नाडू की सबसे बड़ी जनजाती टोडा निवास करती है यहाँ एक क्रिसक जन जाती है इसी स्रेडी के ढाल पर चाय की खेती और साल के व्रिक्षों की प्रधानता पाई जाती है अब यहाँ पर हम लोग कुछ छोटी छोटी पहाड़ियों के बारे में भी जनकारी ले लेते हैं सेवराय पहाड़ी यह तमिल नाडू राजे में इस्तित है जो धात्विक खनीजों के भंडार के लिए प्रसिद है इसके बाद है मिल्लागिरी यह करनाटक आंध्र प्रदेश और तमिल नाडू राजे की सीमा पर फैली हुई स्रेडी है जो चंदन के व्रिक्षों के लिए प्रसिद है फिर है पलिनी पहाडी यह अन्नामलाई स्रेडी के दक्षिडी पूर्वी भाग में फैली हुई स्रेडी है जिसका विस्तार तमिल नाडू में है इसी स्रेडी पर हिल स्टेशन कोड़ई कोनाल इस्तित है और अंतिम है महेंद्रगिरी स्रेडी ये तमिल नाडू राजय में फैली होई भारत की सबसे दक्षीरतम स्रेडी है अभी मैंने आपको उडिसा राजय में भी एक चूटी बताई थी जो महेंद्रगिरी परवत थी और एक ये भारत की दक्षीरतम परवत है जिसका नाम महेंद्रगिरी है तो ये थे भारत के कुछ इंपोर्टन पहाडों के बारे में जानकारी So thanks for watching this video, please like, subscribe and comment